मित्रों, हमारे चैनल मनोहर गोपाल ब्रज सेवा संकीर्तन में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे गुरु पूर्णिमा 2021 तिथि, व्रत, पूजा, मान्यता एवं महत्व। मित्रों, बेहतर समझने के लिए यह वीडियो अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साल 2021 में गुरु पूर्णिमा यानी व्यास पूर्णिमा 24 जुलाई को पड़ रही है। हिंदू धर्म के अनुयायियों के बीच पूर्णिमा तिथि का अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान है। जब यह पूर्णिमा तिथि आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में होती है तो इस पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा कहते हैं। धार्मिक मान्यता है कि पूर्णिमा तिथि को भगवान विष्णु की पूजा करने से भक्तों की हर मनोकामना पूरी होती है। गुरु पूर्णिमा का पर्व गुरुओं के नमन और उनके द्वारा दिए गए ज्ञान के प्रति आभार व्यक्त करने का है। इस दिन भक्त अपने गुरु का आदर सम्मान करते हैं और उन्हें यथाशक्ति गुरु दक्षिणा प्रदान कर कृतज्ञता ज्ञापित करते हैं। धार्मिक मान्यता है कि आषाढ़ मास की पूर्णिमा को वेद व्यास जी का जन्म हुआ था, इसलिए इसे गुरु पूर्णिमा के साथ व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। इससे आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। माना जाता है कि वेद व्यास जी ने ही पहली बार चारों वेदों का ज्ञान दिया था, इसलिए महर्षि व्यास जी को पहले गुरु की उपाधि दी गई है। करें ये उपाय घर में तो आएगी सुख एवं समृद्धि। धार्मिक मान्यता है कि गुरु पूर्णिमा के दिन इन छोटे छोटे उपायों को करने से घर में सुख समृद्धि आती है और मनोकामना पूर्ण होती है, धन का आगमन बना रहता है। नंबर वन, गुरु पूर्णिमा को गुरु का आदर और सम्मान करना चाहिए। टू, गुरु पूर्णिमा के दिन जरूरतमंद लोगों को पीले अनाज, पीले वस्त्र और पीली मिठाई का भोग लगाकर दान करें, आर्थिक तंगी से निजात मिलेगा। तीन, गुरु पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु को सच्चे मन से श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना करने और जरूरतमंद लोगों को अन्नदान करने से कुंडली का गुरु दोष समाप्त होता है। चार, गुरु पूर्णिमा के दिन प्रातःकाल स्नान आदि के बाद कुमकुम के घोल से मंदिर के बाएं और दाएं तरफ स्वास्तिक का निशान बनाएं और मंदिर में दीपक जलाएं। इससे आपके घर में गृह कलेश की समस्या दूर होगी और सुख समृद्धि बनी रहेगी। पाँच, जिन विद्यार्थियों को पढ़ाई में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है या पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो ऐसे जातकों को गुरु पूर्णिमा के दिन गीता का पाठ करना चाहिए और गाय की सेवा भी करनी चाहिए। इस उपाय से अध्ययन में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी। छः, जिनको वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आ रही हैं अथवा शादी विवाह नहीं हो रहा है, ऐसे जातकों को गुरु पूर्णिमा के दिन गुरु यंत्र को स्थापित कर उसकी विधिवत पूजा करनी चाहिए। यह उपाय आपको कई क्षेत्रों में सफलता दिलाएगा और वैवाहिक जीवन से जुड़ी सारी परेशानियों का अंत करेगा। ज्ञान और भाग्य वृद्धि के लिए मंत्र का करें जाप। ओम गुम गुरुवे नमः। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।